नमस्कार दोस्तों, आप सब को धंतेरस एमम दीपावली की धेर सारी शुब कामना हैं, ऐसे में जैसे दीपावली पे या धंतेरस पे सोना खरीदने का या गोल्ड खरीदने का हमारे बहुत चलन है और सद्यों पुरानी परंपरा है हमारे आइंदुस्तान की, तो लोग गोल आज हम अपने फ्रेंशल अवेरनेस के तौर पे सोने या गोल्ड के उपर बात करेंगे, सोना जैसे सभी लोग खरीते हैं, फिजिकल गोल्ड ही खरीते हैं, लेकिन चुकि अब डिजिटल जमाना होता जा रहा है, तो अब अगर आप उस गोल्ड को फिजिकल ना खरीद के, मेरी बात पर ध्यान दिजेगा, अगर उसको फिजिकल गोल्ड ना खरीद के, गोल्ड ही खरीदना है, तो डिजिटल तौर पे खरीदें, जिसके लिए भारत सरकार ने अपनी तरफ से सोविन गोल्ड बॉंड चारी किये हैं, सोविन गोल्ड बॉंड अथार्थ सरकारी गो अभी इसी पर बात करेंगे, तो आपको अंत में मालूम हो जाएगा कि एक फिजिकल गोल्ड खरीदना और एक सोविन गोल्ड बॉंड खरीदने में कितना फरक है और आपको क्यों खरीदना चाहिए, अभी क्या होता है, अगर हम सोना खरीदते हैं, तो उसकी प्योरिटी, उसको रखने का खर्च, उसको बचाने का खर्च और बाद में बेचने का खर्च बहुत सारा होता है, तरह तरह का, तो उसी की वज़े से भारत सरकार ने सोविन गोल्ड बॉंड जारी किये, सोविन गोल्ड बॉंड की सबसे बड़ी चीज यह है, कि आप उसको एक ग्राम म पर ओब दूसरा लिमिट मा convenience चार कीजी पर इंवस्टर इंवेस्टर फिनेंशल यियर है तो मिन्हम हो गया एक ग्राम चार्र इंवेस्टर फिन तुम्वार करने है आप इसको खरीद सकते हैं दूसरा इसका सबसे अच्छा वो है कि ऐसे आप गोल्ड खरीदते हैं तो उसमें कोई ब्याज नहीं मिलता लेकिन यहां पर आपको धाई परसंट का ब्याज भी मिलता है जिसको आपको सरकार आपके खाते में उस ब्याज को सेमी एनुली मतलब रखते हैं तो आपको यह गोल्ड बॉंड केपिटल गेन से टाक्स फ्री रहते हैं मेरी बात पर ध्यान दीजेगा केपिटल गेन से टाक्स फ्री तब रहते हैं कि अगर आपने आज खरीदे हैं जब इशू किये गए और मेचॉरिटी तक अगर आप रखते हैं तो यह आप आपके capital gain tax से free रहेंगे at the time of maturity चौथी बात आती है इसमें next वो जो है कि यह क्या liquid है मतलब हम इनको भुना सकते हैं हाँ भुना सकते हैं लेकिन उसकी condition है कि यह एक तो आपके dematerialized mode में होने चाहिए कि आप physical certificate ना ले और इसको demat mode में लेंगे तो यह tradable security है और आप stock exchange में जैसे आप shares बेचते हैं वैसे ही इसको आप trade कर सकते हैं और खरीद सकते हैं इसके बाद क्या यह जैसे आप physical में लेते हैं तो physical में मैं खुद मना करूंगा कि physical पे आप इस gold bond को ना ले क्योंकि उसके दो नुकसान है पहला नुकसान यह है कि आपको वो 50 रुपए महंगा मिलता है means अगर आप digital लेते हैं तो उसमें 50 रुपीज का discount RBI के द्वारा आपको दिया जाता है कि अगर 5,150 रुपए का उन्होंने issue किया है तो और आप उसको digital mode या dematerialized mode में और online mode में ले रहे हैं तो आपको 50 रुपीज का discount मिलता है means करीब-करीब 1% का आपको उसमें और फायदा हो उनका lock-in 5 years है और 5 years lock-in के बाद आप उनको trade कर सकते हैं physical वालों को भी या उनकी बजार में बेच सकते हैं लेकिन उस पे 20% का long term gain with indexation tax आपको लगेगा इसलिए जबी भी ये gold bond ले या gold में निवेश के लिए सोचें तो जरूर सोविन gold bond पर ध्यान दें या आपका चोरी नहीं हो सकता या आपकी purity impurity को बचाता है और इसका सबसे बड़ा फायदा जो gold में आप invest कर रहे हैं या जो gold के में investment पर return की सोच रहे हैं वो returns आपको gold के हिसाब से same इसमें बिलता है because ये gold bond के rate जैसा बजार में gold का rate चल रहा है वैसा ही चलता है इसमें एक सबसे बड़ा यह है कि आपका इसमें टांका नहीं करता किसी तरह की और कोई चीज नहीं करती simple आप जैसे shares खरीते हैं या bonds खरीते हैं वैसे ही ये security है इसलिए इस बार इस दीपावली या इस उससे आप gold को digital form में soven gold bond में अपने पैसे को invest करने की सोचें धन्यवाद कि अब में आपी आप शूणेवाद